जय माता दी फ्रेंड्स, आज हमने भवन में माता रानी के दर्शन किए। राइट हैंड साइड में माँ काली की पिंडी है, सेंटर में माँ लक्ष्मी जी विराजमान है और लेफ्ट हैंड साइड में माँ सरस्वती है। मैं आपको आगे टिप्स शेयर करूंगी कि कैसे आप बहुत जल्दी और बहुत कन्वीनियंटली भवन तक दर्शन के लिए आ सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने चेकिंग करके आगे आ चुके हैं। यहाँ पे पोनी खड़ी थी, आप घोड़ा गधा जो भी लेना, खच्चर जिसे बोलते हैं, जो भी लेना चाहते हैं यहाँ से ले सकते हैं। यहाँ पे दो रास्ते जा रहे हैं, नया रास्ता ताराकोट मार्ग के लिए जो कि नीचे की तरफ से है और पुराना रास्ता इधर जो कि 20 मीटर आगे से है। चलिए आइए चलते हैं माँ के दर्शनों के लिए। जय माता दी। जय माता दी फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं हम आ चुके हैं बाण गंगा पे। बाण गंगा कैसे बन, क्या अर्थ है इसका, चलिए अब ये जानते हैं। बाण गंगा से ही आपको समझ में आ रहा होगा, बाण मार के जब माता ने यहाँ पे जल निकाला था, और गंगा का तो आप सभी जानते हैं पवित्र माँ गंगा है, तो जब माता रानी ने बाण मार के यहाँ से जल निकाला था, गंगा की धारा निकाली थी, इस वजह से इस जगह का नाम है बाण गंगा। अब माता ने जल क्यों निकाला था? जब माता रानी श्रीधर के घर से, जब भैरव बाबा उनके पीछे पड़े थे, श्रीधर के घर से आगे चली इस दिशा की ओर, बाण गंगा की ओर, उन्होंने पहला पड़ाव पे आई पहुंची। उनके साथ हनुमान जी थे। हनुमान जी ने बोला माता रानी मुझे प्यास लगी है, तो माता ने बाण मार के यहाँ से जल निकाला था। और आगे चल के थोड़ा सा माता रानी ने अपने केश धोए थे, तो इसे बाल गंगा भी कहा जाता है। आप देखेंगे यहाँ पे काफ़ी लोग अपने बच्चों को लेके आते हैं मुंडन के लिए। ठीक मेरे सामने यहाँ पे लेडीज़ बाथिंग सिस्टम है, यहाँ पे लेकिन साबुन तेल वगैरह कपड़े धोना मना है, और यहाँ पे जेंट्स के लिए ओपन में दे रखा है। चलिए फ्रेंड्स, थोड़ा हम भी हाथ मुँह धो के आगे की ओर प्रस्थान करते हैं। कुछ लोग यहाँ पे पुरानी परंपरा के अकॉर्डिंग, कुछ लोग यहाँ पे स्नान करके ही आगे जाना ज़्यादा बेटर मांगते हैं। हवा बहुत तेज़ चल रही है, आंधी का माहौल हो चुका है, लेकिन हमारी यात्रा जारी रहेगी। बने रहिए मेरे चैनल Dillimastii के साथ। अभी मैं जा रही हूँ माता गंगा के पास थोड़ा स्नान करने। जय माँ गंगे हर हर गंगे, जय माँ गंगे हर हर गंगे। चलिए फ्रेंड्स, अब हम चलते हैं माता के चरण पादुका के और दर्शनों के लिए। आइए।
जोर से बोलो जय माता दी, चलते बोलो जय माता दी। बाण गंगा के बाद आया है अब पड़ाव माँ चरण पादुका का। यहाँ का इतिहास जानेंगे नहीं क्या? बिल्कुल जानेंगे ना। अब बताती हूँ मैं आपको इसका इतिहास। यहाँ पे माता रानी ने आके पीछे मुड़ के देखा था कि भैरवनाथ उनके पीछे आ रहा है या नहीं। जब माँ ने पीछे मुड़ के देखा तो यहाँ पे एक पत्थर जो एक शिला है उस पे माता रानी ने अपने पैरों की छाप छोड़ दी। फ्रेंड्स, बहुत अच्छे माँ के चरण पादुका के दर्शन हुए, अभी आपने देखा। अब हम आगे चल रहे हैं अर्धकुंवारी, जिसे कि हम गर्भ गुफा भी बोलते हैं, उस पड़ाव पे बने रहिए। जय माता दी फ्रेंड्स, अभी हम आर्धकुंवारी पे हैं। चलिए जानते हैं इस जगह को अर्धकुंवारी क्यों कहा जाता है। श्री राम ने त्रेता युग में माता वैष्णवी को वचन दिया था कि जब वो कलयुग में कल्कि अवतार लेके प्रकट होंगे तो वो माँ वैष्णवी से विवाह करेंगे। माँ वैष्णवी अभी भी उनका इंतजार कर रही हैं कल्कि अवतार, और वो माँ भी हैं और वो उन्होंने विवाह भी नहीं किया है, इसलिए इस जगह को अर्धकुंवारी कहा जाता है। फ्रेंड्स, आप ठीक मेरे पीछे गर्भजून गुफा भी देख पा रहे होंगे। इस गुफा के बारे में भी थोड़ा जान लेते हैं। माँ जब माता की बात होती है तो भैरवनाथ का जिक्र कहीं ना कहीं से हो ही जाता है। चलिए सीधा गर्भजून की गुफा पे पहुंचते हैं। यहाँ पे माता रानी ने 9 महीने तक गर्भजून की गुफा में विश्राम किया है। जैसे एक बच्चा अपनी माँ के कोख में 9 महीने तक रहता है, उसी तरह माँ इस गुफा में 9 महीने तक रही हैं। उसके बाद माता भवन की ओर 9 महीने के बाद निकल गई। अब हम जानते हैं इस गुफा की लंबाई जो है वो 25 फीट है और श्रद्धालु इसे रेंग के पार करते हैं। और ऐसा माना जाता है जो श्रद्धालु इसे रेंग के पार कर लेते हैं वो अपने सभी दुखों से निवारण पा लेते हैं। जय माता दी। फ्रेंड्स, अर्धकुंवारी पहुंच के सबसे पहले आपको गर्भजून की गुफा के लिए पर्ची लेनी रहती है काउंटर नंबर 2 से।
उसके बाद आप अपना लाइन ऑफ एक्शन डिसाइड कीजिए। आपका जो नंबर है गर्भजून की गुफा के लिए कितनी देर में आ रहा है। अगर 1-2 घंटे में आ रहा है तो आप क्लॉक रूम में जाइए, अपना सामान रखिए और वेट कीजिए। अगर रात्रि का टाइम है, ठंडा मौसम है, तो यहाँ पे ब्लैंकेट्स भी मिलते हैं। 7:30 बजे के बाद शाम को आपको यहाँ पे ब्लैंकेट्स मिल जाते हैं। उसके लिए आपको सिक्योरिटी डिपॉजिट करवानी रहती है। जब आप ब्लैंकेट रिटर्न करते हैं तो आपको सिक्योरिटी रिफंड हो जाती है। आप यहाँ अगर आपका नंबर जो है काफ़ी लंबे टाइम के बाद आ रहा है, तो जैसे 5-6 घंटे 7 घंटे के बाद दिया गया है, तो आप भवन की ओर चले जाइए, माथा टेक के आइए भवन पे और फिर आके यहाँ पे अर्धकुंवारी के मतलब गर्भजून के दर्शन कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, अर्धकुंवारी पे क्या क्या फैसिलिटीज़ हैं उनके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे क्लीन वॉशरूम्स अवेलेबल हैं, RO drinking water available है, डिस्पेंसरी अवेलेबल है, श्राइन बोर्ड की केमिस्ट अवेलेबल है, भोजनालय अवेलेबल है। बहुत रीजनेबल प्राइस पे अच्छा खाना मिलता है। और मैं बात करूँ तो यहाँ पे छोटे बेबीज़ होते हैं, उनके लिए फीडिंग काउंटर्स भी अवेलेबल हैं। और एक चीज़ मैं और आपको बताना चाहूँगी, यहाँ पे धर्मशाला भी अवेलेबल है। अगर आप धर्मशाला लेना चाहें तो वो भी ले सकते हैं, depending upon the availability. Otherwise आप ब्लैंकेट का ऑप्शन भी पिक कर सकते हैं। फ्रेंड्स, पुराना रास्ता जो है वो बहुत कठिन है, हाथी मत्था की चढ़ाई बहुत कठिन है, जैसे हमने देखा अभी। तो ये एडवाइजेबल है। एक नया रास्ता निकला है हिमकोटी मार्ग करके और 2005 में ये इनॉग्रेट हुआ है। आप इस मार्ग से जाइए, ये इजी वे है। इस वे में आपको खाने पीने की, वॉशरूम की, पानी की पूरी फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं और ईजी है। थोड़ा लेंदी है, ईजी है, थकान नहीं होती इस रास्ते पे। फ्रेंड्स, अर्धकुंवारी से सांझी छत की ओर जाने के लिए हाथी मत्थे को हमें पार करना पड़ता है। ये हाथी मत्था जो है, ये जो पूरा रास्ता है, ये हाथी के मत्थे की तरह है, मतलब उसके हेड की तरह है, जैसे उसका हेड होता है। बहुत ही स्टीप रास्ता है, ये बहुत डिफ़िकल्ट रास्ता में है। सबसे ज़्यादा पूरी जर्नी में यही डिफ़िकल्ट रास्ता है और इसको लेके बहुत सजग रहिए। ये पुराने रास्ते पे आपको मिलता है। फ्रेंड्स, इस समय हम सांझी छत के पास हैं और ठीक मेरे पीछे आप देख रहे हैं प्रसाद भवन। यहाँ पे माता का प्रसाद मिलता है जिसमें काले चने और हलवा होता है। आप बिना माता का प्रसाद लिए नीचे ना उतरें, माता का प्रसाद ज़रूर लेके जाएं। जय माता दी। फ्रेंड्स, हम इस समय सांझी छत पे खड़े हैं। आपको माँ वैष्णो देवी के दर्शनों के लिए हेलीकॉप्टर की फैसिलिटी भी अवेलेबल है। आप देखिए, यहाँ से सांझी छत से हेलीपैड सिर्फ 700 मीटर की ही दूरी पे है और आज का किराया इसका एक साइड का 1800 रुपये है। तो जो हेलीकॉप्टर से आना चाहते हैं उनके लिए फैसिलिटी अवेलेबल है।
फ्रेंड्स, इस समय हम सांझी छत पे हैं। यहाँ पे कुछ फैसिलिटीज़ हैं, आइए मैं आपको उनसे अवगत करवाऊँ। यहाँ पे रिसेप्शन की फैसिलिटी रहती है, प्रसाद देखा हमने, यहाँ पे प्रसाद मिलता है, फ्री अकोमोडेशन की फैसिलिटी रहती है, ब्लैंकेट स्टोर है, अनाउंसमेंट काउंटर है, इंक्वायरी काउंटर है, यात्री निवास है, मंगला भवन है जिसमें रूम्स आपको रेंट पे मिलते हैं, लॉस्ट एंड फाउंड सेक्शन रहता है, सागर सूरी हॉस्पिटल भी है यहाँ पे, पुलिस असिस्टेंट है और ड्रिंकिंग वाटर एंड टॉयलेट्स तो रहते ही हैं। जय माता दी फ्रेंड्स, आज मॉर्निंग में हमने भवन के दर्शन किए। चलिए मैं भवन से जुड़ी कुछ इम्पोर्टेंट हिस्ट्री आपके साथ साझा करती हूँ। जब माता अर्धकुंवारी से, जिसे हम गर्भजून भी कहते हैं, वहाँ से निकली और आगे की ओर चढ़ाई करने लगी तो भैरवनाथ माता के पीछे पीछे उनका पीछा करने लगा। माता जब यहाँ भवन तक पहुंची और गुफा के अंदर प्रवेश किया माता ने, तो भैरवनाथ ने गुफा के अंदर प्रवेश करके माता को चुनौती दी। वहाँ पे माता ने भैरवनाथ को अपना दिव्य रूप प्रकट करके दर्शन दिए और उनका सिर काट दिया। आप देख सकते हैं ठीक मेरे पीछे भवन है और जब माता ने उनका सिर काटा, उनका सिर वो सामने वाली पहाड़ी पर जाके गिरा जो कि 1.5 किलोमीटर यहाँ से दूर है, और शरीर जो है भैरवनाथ का वो इसी गुफा में रह गया। उसके बाद माता रानी ने खुद को 3 महाशक्तियों के रूप में प्रकट किया, महालक्ष्मी, माँ सरस्वती और माँ काली। इसके बाद माता ने खुद को ध्यान में समर्पित कर दिया। उसके बाद पंडित श्रीधर जी की देन है कि उन्होंने इस गुफा को ढूंढा और आज हम सभी श्रद्धालु इस गुफा पे आके दर्शन करते हैं। हर साल 90 लाख से ज्यादा श्रद्धालु यहाँ पे दर्शन करते हैं। जब भी हम यहाँ पे पहुँचने वाले होते हैं ना फ्रेंड्स, अर्धकुंवारी से हम चढ़ाई करते करते 1.5 किलोमीटर पहले ही हमें भवन दिखाई दे जाता है और वहाँ पे जितनी थकान होती है भवन को देख के पूरी थकान उतर जाती है, एक नया जोश भर जाता है कि हाँ अब तो पहुँच गए, अब तो पहुँच गए। अब इसके बाद जो रहता है अगला पड़ाव भैरवनाथ का रहता है। बिना भैरवनाथ के माता वैष्णो देवी की यात्रा पूरी नहीं मानी जाती।
जय माता दी फ्रेंड्स, अभी हमने दर्शन किए भैरव बाबा के। चलिए अब मैं थोड़ा आपको भैरव बाबा के बारे में भी बता दूं कि क्या इतिहास रहा है इनके साथ भी माता का। भैरव बाबा जो हैं श्रीधर जी के यहाँ पे जब भंडारा होता है वहाँ जाते हैं और वहाँ जाने के बाद वहाँ पे चिकन और शराब की डिमांड करते हैं। भोजन तो भंडारे का वैष्णव होता है, तो चिकन और शराब का तो मतलब ही नहीं बनता। तो वहाँ से माता रुष्ट होके आगे बढ़ जाती हैं। भैरवनाथ माता के को ही परेशान करना चाहते थे, इसी वजह से वो ये सारी डिमांड्स रखते हैं। माता जब निकलती हैं श्रीधर के घर से, पीछे पीछे भैरवनाथ माता का पीछा करते हुए निकलते हैं। अब पीछा करते करते माता आती हैं सबसे पहले बाणगंगा, पीछे पीछे भैरवनाथ। माता पहुंचती हैं चरण पादुका, पीछे पीछे भैरवनाथ। चरण पादुका का क्या है, माता वहां रुक के मुड़ के देखती हैं कि भैरवनाथ पीछे आ तो नहीं रहे, इसलिए वहां पे माता के पैरों के चिन्ह छूटते हैं। वहां पे माता आगे बढ़ती हैं, फिर आती हैं माता गर्भ जून की ओर, जिसे कि आप अर्धकुंवारी के नाम से भी जानते हैं। वहां पे माता ने 9 महीने, जैसे बच्चा माँ की कोख में 9 महीने रहता है, वैसे ही माता ने अर्धकुंवारी पे गर्भ जून में 9 महीने रह के तपस्या की है। उसके बाद माता वहां से आगे बढ़ती हैं भवन की ओर, जिसे हम भवन कहते हैं आज की डेट में, उसकी ओर। तो वहां पे देखती हैं माता फिर भी भैरवनाथ पीछे आ रहे होते हैं। माता भवन में चली जाती हैं, गर्भ, जिसे हम आज की डेट में गर्भ गृह भी कहते हैं। गर्भगृह में जाके माता अपनी योग निद्रा कर में लीन हो जाती हैं। जब भैरवनाथ पीछे पीछे आते हैं तो हनुमान जी के साथ भैरवनाथ का भयंकर युद्ध होता है, बहुत भयंकर युद्ध होता है उसका। उसके बाद माता जो होती हैं भवन से बाहर आती हैं। बाहर आने के बाद माता गुस्से में आके बहुत प्रचंड रूप अपना जो है उनका जो वो धारण करती हैं और गुस्से में भैरवनाथ का सिर काट देती हैं। अब इसके बाद क्या होता है, भैरवनाथ जो होते हैं बहुत बड़े तांत्रिक रह चुके हैं, शिव के भक्त रहते हैं ये। तो उनका जो शीश होता है वो 1.5 से 2 किलोमीटर किसी और पहाड़ी पर जाके गिरता है, लेकिन शरीर में उनके प्राण बचते हैं, तब भी शरीर नहीं मर जाता उसी समय। तो वो माता से अपने जो उनके कर्म है उसके लिए क्षमा याचना करते हैं कि माता मुझसे बहुत बड़ी भूल हो गई, मुझे क्षमा दे दीजिए। माँ तो माँ है, माँ तो क्षमा कर ही देगी। तो माँ उन्हें क्षमा कर देती हैं और सिर्फ क्षमा ही नहीं करती, माँ उन्हें वरदान भी देती हैं कि जो मेरे दर्शन करेगा और तुम्हारे दर्शन नहीं करेगा उसकी यात्रा सफल नहीं होगी। इसलिए माता के दर्शनों के बाद भैरव बाबा के दर्शनों के लिए आया जाता है। जय माता दी। फ्रेंड्स, पीने के लिए जगह जगह RO drinking water का स्टॉल्स अवेलेबल हैं। ये बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है। यहाँ पे आप देखेंगे चिल्ड पानी, नॉर्मल वाटर और हॉट वाटर अवेलेबल रहता है। इसके साथ साथ अगर मैं बात करूँ ऑन the way आपको पब्लिक कन्वीनियंस भी मिलेगा। वॉशरूम वगैरह बहुत साफ़ हैं तो आपको प्रॉब्लम नहीं आएगी। नए रूट्स पे वॉशरूम जो है काफ़ी ज़्यादा हैं, ओल्ड रूट पे थोड़े कम हैं, लेकिन है वहाँ पे भी। और अगर आप रास्ते पे चलते चलते देखेंगे पूरे जो एरिया है, जो रास्ता है, उसको टीन शेड के साथ कवर किया हुआ है ताकि धूप और बारिश दोनों से बचाव हो सके। फ्रेंड्स, श्राइन बोर्ड के अपने भोजनालय भी अवेलेबल हैं जो कि आपको पूरे रास्ते में जगह जगह पर मिलेंगे। इनकी फूड की क्वालिटी डिसेंट है और प्राइजेस बहुत ज़्यादा रीज़नेबल हैं। चाय जो है आपको 7 रुपये में मिल जाती है, पानी की बॉटल 15 में, और जो बाकी खाना है वो भी काफ़ी रीज़नेबल रेट्स पे अवेलेबल है। कल मैंने 35 में सांभर वड़ा का जो कॉम्बो है वो लिया था और क्वालिटी और क्वांटिटी डिसेंट है। फ्रेंड्स, हम एक बार फिर से बाण गंगा पे खड़े हैं और हम यात्रा करके आ चुके हैं। अब मेरे को बहुत ज़्यादा थकान हो रही थी तो मैंने पानी में पैर अपने डिप कर दिए हैं और मेरे को बड़ा रिलैक्सिंग फील हो रहा है। ऐसा लग रहा है कि थकान ख़त्म होती जा रही है। जस्ट मैं अभी पानी में गई हूँ, मेरे को लगता है 5 मिनट में खड़ी हो जाऊँगी तो थकान ख़त्म हो जाएगी। जय माँ गंगे। फ्रेंड्स, ठीक सामने देख रहे हो आप दर्शन दियोड़ी। फ्रेंड्स, यहाँ पे एक लंगर की व्यवस्था भी है आपके लिए। ये गुलशन कुमार जी जो रहे हैं टी सीरीज़ के ओनर, उनकी तरफ से आज तक ये व्यवस्था चलती आ रही है। ये जैसे ही आप एंट्री करेंगे और स्टार्टिंग में ही आपको मिल जाएगा टी सीरीज़ का शोरूम, जस्ट उसके ऑपोजिट है और बिल्कुल इसके साथ में टी सीरीज़ का गुलशन स्टूडियोज़ है। फ्रेंड्स, अब मैं आपके साथ कुछ इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन शेयर करने जा रही हूँ जो कि बहुत इम्पॉर्टेंट रहेगी आपके लिए इस यात्रा के दौरान। ये आपकी यात्रा को बहुत सुखद बनाने जा रही है, ये अगर आप इस इम्पॉर्टेंट टिप्स को यूज़ करते हो, इन्फॉर्मेशन को यूज़ करते हो तो। इस इन्फॉर्मेशन में मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि आपको ये यात्रा कब करनी चाहिए। ये यात्रा जो है आपको मार्च एंड से लेके अक्टूबर तक ये यात्रा आपको करनी चाहिए। इस दौरान जो मौसम रहता है वो बहुत अच्छा रहता है और आपका जो लगेज रहता है वो भी इतना ज़्यादा नहीं होता है, क्योंकि अगर आप विंटर्स में ये यात्रा करते हैं तो आपका वुलन्स की वजह से आपका लगेज जो है डबल ट्रिपल हो जाता है और एक हैसल फ्री आप ट्रैवल नहीं कर पाते अगर आपके पास लगेज ज़्यादा रहता है तो।
अब मैं आपको बात करती हूँ कि आपको किस समय पे करनी चाहिए। समय की मैं बात करूँ तो आप 6-7 बजे के आसपास बाणगंगा तक पहुँच जाइए। बाणगंगा से आप रात के समय मतलब 6-7 बजे के समय आप यात्रा का शुभारंभ कीजिए अपनी, और आगे बढ़ते बढ़ते आप 4 बजे के आसपास आराम से ब्रेक लेते लेते भवन तक पहुंच जाएंगे। और सेकंड डे आप भवन के सुबह 4 बजे दर्शन करेंगे और उसके बाद आप भैरव बाबा जी के दर्शन कीजिए और 4, 5, 6 बजते बजते तक आप आराम से नीचे चढ़ाई उतर जाएंगे। फ्रेंड्स, रात के समय चढ़ाई करने का मेन बेनिफिट ये रहता है कि कोई मॉर्निंग के टाइम पे, अर्ली मॉर्निंग के टाइम पे माँ वैष्णो देवी के भवन पे कोई रश नहीं होता, बिल्कुल हैसल फ्री आप दर्शन करते हैं, मिनटों में नंबर आता है और बहुत जल्दी से आप दर्शन करके फ्री हो जाते हैं और फिर आप भैरव बाबा जी की चढ़ाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट रहता है कि हम स्टे कहाँ करें यात्रा के दौरान, हम स्टे कहाँ करें, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है। तो इसके लिए मैं आपको बताती हूँ, जम्मू और कटरा में तो आपको बहुत सारे होटल, धर्मशाला वगैरह बहुत ईजिली मिल जाएंगे और डोमेट्री वगैरह भी अवेलेबल रहती हैं। श्राइन बोर्ड की भी बल्कि डोमेट्री और धर्मशाला वगैरह जम्मू में भी है और कटरा में भी है। ना सिर्फ जम्मू कटरा में बल्कि अर्धकुंवारी और भवन पे भी इनकी गेस्ट हाउस और डोमेट्री अवेलेबल है, जहाँ पे प्राइवेट किसी के भी अवेलेबल नहीं है। लेकिन इनकी बुकिंग बहुत चैलेंजिंग है क्योंकि बहुत लिमिटेड जो है रूम्स अवेलेबल रहते हैं यहाँ पे और बुकिंग बहुत जल्दी फिल अप हो जाती है और हमेशा हाउसफुल ही दिखाएगा जब भी आप आएंगे। तो इसकी जो बुकिंग है आप ऑनलाइन श्राइन बोर्ड की वेबसाइट पे जाके कर सकते हैं। अब मैं बात करूं कि अगर आपको वहाँ पे हाउसफुल है, अब यात्रा करनी है, कैसे करें, कुछ भी नहीं मिल रहा, तो आप क्या कीजिए, यहाँ पे आपको 7:30 के बाद इवनिंग में आपको ब्लैंकेट्स मिल जाते हैं और मॉर्निंग में 7 बजे आपको उसे डिपॉजिट करना रहता है। तो आप यहाँ से ब्लैंकेट लीजिए, जहाँ पे आपको एरिया मिल रहा है ईजिली वहाँ पे आप ब्लैंकेट्स बिछाइए और 4 ब्लैंकेट्स लीजिए, 2 नीचे बिछाने के लिए और 2 ओढ़ने के लिए। तो ये आपको सबसे बेस्ट और सिंपल मेथड है। अगर आपको कुछ नहीं मिल रहा तो आप इस ऑप्शन के लिए भी जा सकते हैं। इसके लिए आपसे एक सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट किया जाता है, जब आप ब्लैंकेट रिटर्न करते हैं तो वो आपको रिफंड कर दिया जाता है। तो it's completely free. जय माता दी फ्रेंड्स। अब हम बात करते हैं धर्मशाला की। धर्मशाला आपको 4 जगह मिलती है, जम्मू, कटरा, अर्धकुंवारी और भवन पे। अब इसके अंदर क्या क्या आपको फैसिलिटीज़ मिलती हैं इसके बारे में जान लेते हैं। यहाँ पे आपको रात्रि बिताने के लिए कंबल मिल जाता है, पानी की फैसिलिटी अवेलेबल है, पीने का पानी जिसे हम कहते हैं, वॉशरूम फैसिलिटीज़ अवेलेबल है, साफ़ सुथरे वॉशरूम्स रहते हैं यहाँ पे, खान पान की फैसिलिटी भी अवेलेबल है और इसकी बुकिंग्स आप ऑनलाइन नहीं कर सकते। First come first serve basis पे ये धर्मशाला आपको उपलब्ध रहती है। जय माता दी।
फ्रेंड्स, माता रानी के दर्शनों के दौरान लंगर ना किया जाए तो क्या फ़ायदा दर्शनों का। अब यहाँ पे चलते हुए आपको 3 जगह लंगर की फैसिलिटी उपलब्ध है। श्राइन बोर्ड्स की तरफ से 2 जगह लंगर लगाया जाता है, कटरा से 3 किलोमीटर आगे और अर्धकुंवारी से 5 किलोमीटर आगे आपको लंगर की फैसिलिटी मिल जाती है। ये फैसिलिटी आपको मिलती है ताराकोट मार्ग पे। और अगर हम बात करें, आप टी सीरीज़ वाले गुलशन कुमार जी को तो सब जानते ही हैं, उनकी तरफ से भी लंगर की फैसिलिटी अवेलेबल है। ये आपको बाणगंगा के रास्ते पे शुरू में ही मिल जाती है। और फ्रेंड्स, सांझी छत पे आपको हलवा और छोलों का प्रसाद जो रहता है वो मिल जाता है और साथ में आपको चाय। ये सारे लंगर की फैसिलिटीज़ जो हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, आपको इसके लिए बिल्कुल कुछ भी पे करना नहीं रहता। फ्रेंड्स, यात्रा के दौरान कोई भी स्पेशल मेडिकल सर्टिफिकेट की ज़रूरत नहीं रहती आपको, लेकिन फिर भी अगर आप किसी खास रोग से, जैसे हृदय रोग, बीपी का कोई मरीज़ है, वो अपनी मेडिसिन साथ में लेके चलें। जगह जगह आपको केमिस्ट की शॉप मिल जाएंगी, आपको बेसिक मेडिसिन्स मिलेंगी। आपकी जो प्रिस्क्राइब की हुई मेडिसिन है वो यहाँ पे अवेलेबल होना थोड़ा मुश्किल हो जाता है। तो सजेशन यही है कि आप अपनी मेडिसिन साथ लेके चलें। यात्रा के दौरान आपको जगह जगह श्राइन बोर्ड के द्वारा डिस्पेंसरीज ओपन है। कहाँ कहाँ पे अब ये जान लेते हैं। कटरा पे, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे बाणगंगा पे, अर्धकुंवारी पे और भवन पे तो आईसीयू की फैसिलिटी भी उपलब्ध। फ्रेंड्स, अब मैं बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट डिस्कस करने जा रही हूँ, इसे नोट डाउन करना भूलिएगा नहीं। अब हम बात कर रहे हैं क्लॉक रूम फैसिलिटीज़ की। क्लॉक रूम फैसिलिटीज़ जो रहती हैं आपको जगह जगह उपलब्ध रहती हैं। सबसे पहले आप ये कीजिए, जब आप यात्रा का प्लानिंग कर रहे हैं तो कम से कम लगेज रखिए और बाकी जो लगेज है, यात्रा जब आप कटरा पहुंच जाते हैं, आप अपना, अगर आपने रूम ले रखा है, गेस्ट रूम वगैरह, होटल्स वगैरह, वहाँ पे छोड़िए। अदरवाइज़ अगर आपके पास रूम नहीं है तो कटरा पे क्लॉक रूम फैसिलिटीज़ उपलब्ध हैं, आप वहाँ पे अपना लगेज को डिपॉजिट कीजिए और मिनिमम टू मिनिमम लगेज लेके चलिए ऊपर, क्योंकि ज़्यादा लगेज के साथ चढ़ाई करना डिफ़िकल्ट होता है। मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट, आप टैबलेट्स और लैपटॉप्स को ऊपर लेके नहीं जा सकते हैं, वो या तो आप अपने रूम में छोड़ के चलिए या फिर क्लॉक रूम में नीचे कटरा में डिपॉजिट कीजिए। Friends, clock room facility Katra में, अर्धकुंवारी पे और भवन पे उपलब्ध है। आप एक चीज़ का ध्यान रखिए कि आप मोबाइल फ़ोन्स, आपके जो DSLR cameras होते हैं और एक्शन कैमरा आपको अलाउड रहते हैं यात्रा के दौरान, लेकिन भवन के अंदर ये सामान भी आप लेके नहीं जा सकते, तो आपको भवन के टाइम पे एंट्री के दौरान ये भी आपको क्लॉक रूम में डिपॉजिट करवाना रहता है।
फ्रेंड्स, पानी की बॉटल जो होती है, हमें सबको रास्ते में प्यास लगती चलती है, तो श्राइन बोर्ड द्वारा जगह जगह थोड़ी थोड़ी दूरी पे पानी की व्यवस्था की गई है। तो आप पानी की बॉटल्स को ज़्यादा कैरी करने की ज़रूरत नहीं है, आप एक बॉटल रखिए, खाली हो जाए तो आप उसे रिफ़िल करते हुए चलिए। और सेकंड आपको मैं ये बताना चाहूँगी, ब्लैंकेट की फैसिलिटी भी अवेलेबल है, तो आप ब्लैंकेट्स को भी कैरी मत कीजिए। यहाँ पे क्या है कि आप ब्लैंकेट के लिए एक सिक्योरिटी अमाउंट डिपॉजिट करते हैं, जब आप ब्लैंकेट रिटर्न करते हैं तो आपको सिक्योरिटी अमाउंट रिफंड हो जाता है। तो ब्लैंकेट एक बहुत बड़ा वेट बढ़ाता है हमारे लगेज का, तो उसको भी यात्रा के दौरान कैरी करने की ज़रूरत नहीं रहती है। फ्रेंड्स, अगर आप अपना खुद का ताला चाबी लेके चल रहे हैं तो आपको बहुत ईजी हो जाता है, क्योंकि भवन पे कई बार सिर्फ जो लाइन रहती है वो ताला चाबी के लिए ही रहती है। आप क्लॉक रूम के लॉकर्स में कहीं भी सामान रख सकते हैं अगर आपको ताला चाबी रहता है तो, वरना आपको लाइन में लगना पड़ता है। और एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, आप कोई भी लेदर की चीज़ कैरी मत कीजिए, जैसे वॉचेस का स्ट्रैप रहता है, बेल्ट रहती है, वॉलेट रहता है, लेडीज़ हैंडबैग रहते हैं, ये सब भी आपको क्लॉक रूम में ही डिपॉजिट करवाना रहता है। भवन में एंट्री के टाइम पे आप सिर्फ जो आपको माथा टेकने के लिए कैश रहता है आप वही कैरी कीजिए। फ्रेंड्स, रात की यात्रा करते समय मुझे एक प्रॉब्लम जो मैंने फेस की वो मैं आपके साथ डिस्कस करती हूँ कि लाइट्स का बहुत इशू रहता है, यहाँ पे जाती रहती है और थोड़ी थोड़ी देर में आती रहती है। तो इस दौरान यात्री जो हैं अपने मोबाइल की टॉर्च लेके चलते हैं, तो इसके लिए आपको एक लगेज बढ़ाना पड़ेगा अपना। आप टॉर्च लेके चलिए, अच्छी टॉर्च लेके चलिए, ताकि आपके मोबाइल की जो बैटरी है वो सेफ़ रहे। अगर आपको कॉल वगैरह करना है तो उसके लिए आपकी वो बैटरी सेफ़ रहे। और मैं यहाँ के जो म्यूनसिपल है उसको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगी कि सर मैडम जो भी हैं आप यहाँ पे कम से कम स्ट्रीट लाइट्स पे लाइट्स का फैसिलिटी ज़रूर दीजिए आप रात में, क्योंकि कुछ लोग श्रद्धालु ऐसे आते हैं जो कि सीधा ट्रैवल करने के लिए आते हैं, बस से उतरते हैं, थोड़ी देर विश्राम करते हैं, कुछ लोग रोड साइड पे पार्क वगैरह में आराम कर रहे होते हैं और फिर सीधा यात्रा के लिए निकल जाते हैं। रूम्स वगैरह नहीं लेते, ना वो धर्मशाला में जाते हैं, ना ही वो होटल्स, गेस्ट हाउस, धर्म कुछ भी नहीं लेते, डॉर्मेट्री वगैरह, वो सीधा यात्रा के लिए निकल जाते हैं। तो उस केस के लिए मेरी रिक्वेस्ट है, आप कुछ भी कीजिए, स्ट्रीट पे लाइट रात के समय ज़रूर होनी चाहिए। रात को यहाँ पे स्ट्रीट लाइट्स भी बंद हो जाती हैं। RT-PCR का जो टेस्ट रहता है उसको यहाँ पे जैसे हम करवा के आए थे टेस्ट, हमें यहाँ पे किसी ने नहीं चेक किया। इवन हमारा जो वैक्सीनेशन का सर्टिफिकेट है वो भी किसी ने चेक नहीं किया। और मास्क जो रहता है, मास्क यहाँ पे आप देख रहे हैं, मैं बिना मास्क के पूरी वीडियो मैंने आपको दिखा दी। मास्क का भी यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिना मास्क के सब दर्शन हो रहे हैं। हमने भवन में दर्शन किए, भैरव बाबा जी के दर्शन किए, नीचे से ऊपर तक हमने पूरे दर्शन किए बिना मास्क के, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन एहतियात के तौर पे आप उसको मास्क को कैरी ज़रूर कीजिए।
फ्रेंड्स, यात्रा जो की जाती है ज़्यादातर लोग श्रद्धालु जो हैं वो पैदल ही यात्रा करना पसंद करते हैं, लेकिन कुछ सीनियर सिटीजन्स आते हैं जो कि बहुत इच्छा रखते हैं माता के दरबार में जाने की, लेकिन असमर्थ रहते हैं, अपनी हृदय रोग वगैरह जो किसी को प्रॉब्लम्स रहती हैं वो नहीं जा पाते। कुछ senior super senior citizen जिसे हम बोलते हैं वो भी हमें यहाँ यात्रा के दौरान दिखाई देते हैं। तो उन लोगों के लिए क्या रिकमेंडेड है, अर्धकुंवारी से आपको बैटरी कार फैसिलिटी अवेलेबल रहती है, जिसका अर्धकुंवारी से भवन तक का जो प्राइस रहता है वो अप्रॉक्सीमेट 350 से 400 के बीच में रहता है, और वापसी का जो रहता है किराया उसका 250 से 300 के बीच में वापसी का रहता है। आपको अपना आईडी कार्ड दिखाना रहता है कार फैसिलिटी लेने के लिए, क्योंकि ये जो कार फैसिलिटीज़ है 50 एंड 50 प्लस को ही मिलती है। अब हम बात कर लेते हैं इसके टाइमिंग्स की। कार फैसिलिटी जो अवेलेबल रहती है ये सुबह 6:30 से लेके रात्रि 10 बजे तक आपको अवेलेबल रहती है। फ्रेंड्स, रेलवे स्टेशन और बस स्टैंड पे दोनों जगह ही प्रीपेड ऑटो बूथ अवेलेबल रहते हैं, आप वहीं से ऑटो लीजिए, वरना आपको थोड़ा एक्स्ट्रा चार्ज पे करना रहता है। अब हम बात करते हैं जब आप ऑटो से बाणगंगा तक आ जाते हैं, यहाँ से आपको पोनी, पिट्ठू, पालकी और प्रैम की फैसिलिटी अवेलेबल रहती है। यहाँ से आपको जगह जगह प्रीपेड काउंटर्स बूथ रहते हैं। हमारी एडवाइस यही है कि जो श्राइन बोर्ड के काउंटर्स हैं आप उन्हीं से लें, वरना आपको कुछ एक्स्ट्रा चार्ज पे करना रहता है। उसके बाद भी जो पोनी पिट्ठू वाले होते हैं वो आपसे बख्शीश के रूप में पैसा निकलवा ही लेते हैं। फ्रेंड्स, भैरव बाबा की जो चढ़ाई रहती है वो बहुत कठिन रहती है भवन से भैरव बाबा की, और लगभग 3 किलोमीटर का ये ट्रैक रहता है। इसके लिए श्राइन बोर्ड ने रोपवे की फैसिलिटी स्टार्ट की है जो कि सुबह 7:15 से शाम को 6:30 बजे तक उपलब्ध रहती है। ये रोपवे की फैसिलिटी जो रहती है इसके लिए आपको 100 रुपये का चार्ज पे करना रहता है जाने और आने का। अगर आप चाहें तो पुराने ट्रैक से वापस नीचे भी उतर सकते हैं, और अगर आप चाहें तो रोपवे के द्वारा नीचे भवन तक आके और फिर नए मार्ग से नीचे आ सकते हैं। एक बार में ट्रॉली में 45 लोग जाते हैं और लगभग लगभग एक घंटे में 800 लोगों को ही अप एंड डाउन करवाती है। फ्रेंड्स, रोपवे के लिए जो टिकट का लाइन रहता है वो काफ़ी लंबी रहती है, तो इससे आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। कई बार 1-1.25 घंटा लग जाता है इसमें, तो इसके लिए आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि चढ़ाई जो है वो काफ़ी कठिन है। तो ये टाइम आपको काफ़ी कम लगेगा, क्योंकि ये आपको विद इन 20-30 सेकेंड्स आपको भवन से आप भैरव बाबा तक पहुंच जाएंगे।
फ्रेंड्स, जब हम बात कर लेते हैं भोजनालय की, श्राइन बोर्ड द्वारा यहाँ पे जगह जगह भोजनालय की व्यवस्था भी की गई है। इस व्यवस्था में आपको चाय 7 रुपये में, दूध 15 रुपये में, अगर आप पानी जो यहाँ पे काउंटर्स लगे हैं पानी के वहाँ से नहीं पीना चाहते, आप पानी की बॉटल भी आपको मिल जाती है मात्र 15 रुपये में। ये आपको मिलते हैं भोजनालय पे। कुछ प्राइवेट स्टॉल्स भी मिलेंगे आपको, वहाँ पे आपको 20 से 25 रुपीज़ आपको पानी की बॉटल पे करना रहता है। भोजनालय की अगर मैं दोबारा बात करूँ तो भोजनालय में आपको जो खाना रहता है वो महज 30 से 35 रुपये में आपको मिल जाता है। फ्रेंड्स, आपको खाने की शुद्धता को लेके बिल्कुल भी टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि श्राइन बोर्ड खुद से ये खाना बनाता है, तो ये बिल्कुल सात्विक खाना रहता है। और मील की मैं बात करूँ तो मील जो रहता है आपको यहाँ पे 40 से 50 के बीच में बहुत आसानी से मिल जाएगा। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट बात, आपको इस चीज़ की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि हमें किस टाइम पे मिलेगा, ये 24 घंटे चलता रहता है। यहाँ पे भोजन मिलेगा आपको और सिटिंग फैसिलिटी बहुत अच्छी है यहाँ पे। फिर नेस्ले और कैफ़ी कॉफ़ी डे के आपको जगह जगह मिनी आउटलेट्स मिल जाते हैं। इसमें आपको burger, sandwiches, juices, milk, tea, coffee ये सब भी मिलता रहता है। फ्रेंड्स, आप सब तो जानते ही हैं, जम्मू में जैसे ही आप एंट्री करते हैं तो हमारे जो प्रीपेड कनेक्शन रहते हैं वो वर्क करना बंद कर देते हैं। इसके लिए एडवाइजेबल ये है कि आप पोस्टपेड कनेक्शन लेके आएँ। अगर आप पोस्टपेड कनेक्शन लेना भूल गए हैं या नहीं ले पाए किसी कारणवश, तो आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। जैसे ही आप जम्मू कटरा पहुंचते हैं आपको यहाँ पे यात्री सिम मिल जाते हैं। यात्री सिम के लिए हम आपको ये बोलेंगे कि आप कटरा में या बाणगंगा तक ले लें, क्योंकि ये 350 में अवेलेबल रहता है और 28 दिन तक काम करता है। फ्रेंड्स, काफ़ी लोग आगे पीछे हो जाते हैं, तो इसके लिए आपके पास एक एक्टिव सिम फ़ोन होना ज़रूरी है यात्रा के दौरान। अगर फिर भी आपके पास नहीं है, आप घर में कुछ इन्फॉर्मेशन लेना चाहते हैं, तो बीच बीच में आपको 2-3 पॉइंट्स पे ही सिर्फ STD booths भी मिलते हैं। फ्रेंड्स, यात्रा करने के टाइम पे मेरी एडवाइस ये है कि आप लाठी लीजिए, 20 रुपए की मिल जाती है एक लाठी, उससे आपको थोड़ा कन्वीनियंट हो जाएगा चढ़ाई करना। और दूसरी चीज़ मैं आपको ये बोलूँगी कि चढ़ाई करते समय आप सीढ़ियों का प्रयोग मत कीजिए। हृदय रोगी तो स्पेशली सीढ़ियों का प्रयोग ना करें, उनमें काफ़ी प्रॉब्लम आ सकती है। और जिसको कोई और प्रॉब्लम भी हो वो भी स्टेयर्स का प्रयोग ना करें। उतरते समय आप स्टेयर्स से आ जाएँ तो आपको इतनी जो नॉर्मल पर्सन हैं उनके लिए मैं बोल रही हूँ, हृदय रोगी तो तब भी सीढ़ियों का प्रयोग ना करें, बाकी लोग उतरते समय स्टेयर्स का यूज़ कर सकते हैं। एक्चुअली क्या होता है मैं आपको बताती हूँ, उतरेंगे अगर आप सीढ़ियों से या चढ़ेंगे तो आपकी पिंडलियाँ ये जो होती हैं, जिसे कुछ लोग पिनियाँ भी बोलते हैं, ये दुखने लग जाती है, इसमें ऐसे टाइट सी हो जाती है। तो आप उसके बाद कुछ टाइम तक आपको 1-2 दिन लगते हैं नॉर्मल होने में, चलने में प्रॉब्लम आती है। इसलिए हम लोग आपको एडवाइस करते हैं कि स्टेयर्स का यूज़ ना करें। अगर आप फिर भी एक्सपेरिमेंट करना चाहते हैं तो आप ज़रूर कीजिए। चलिए फ्रेंड्स, गर्मी के दौरान हम आपको ये एडवाइस नहीं करेंगे कि डे टाइम में नंगे पाँव जाए। कुछ श्रद्धालु नंगे पाँव जाते हैं, कई मन्नत मांगते हैं तो नंगे पाँव जाते हैं, तो वो नंगे पाँव ना जाएं, क्योंकि ज़मीन जो है, नीचे का जो पाथवे है वो एक तो अच्छा नहीं है, काफ़ी जगह पे टूटा हुआ है और चलने में क्या होता है, कट्स तो लगते ही हैं और गर्म होने की वजह से आपको और प्रॉब्लम आती है चढ़ाई करने में। तो रात के समय ही चढ़ाई करें। और एक चीज़ हम और बोलेंगे, जो नॉर्मल लोग जा रहे हैं, शूज़ वगैरह की अगर हम बात करें तो अगर आप ट्रैकिंग शूज़ पहनते हैं तो वो काफ़ी कन्वीनियंट हो जाता है आपको चढ़ाई करना। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। जय माता दी।